जय हिंद बच्चों, आपका अपना चैनल math_filter में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने प्रश्नावली कक्षा नौवीं का प्रश्नावली 2.3 का पहला प्रश्न का पहला और दूसरा प्रश्न को सॉल्व कर दिए थे और आज हम लेकर के आए हैं पहला का तीसरा प्रश्न, जिसमें लिखा हुआ क्या था कि यहाँ पे आपका एक बहुपद दिया हुआ था थ्री सॉरी एक्स का power cube plus three x square plus three x plus one को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। यहाँ भी आपको शेषफल नहीं ज्ञात करना है, परंतु इस बार आपको x से भाग देना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम लोग इसे हल करते हैं। आपको x से भाग देना है x cube plus three x square plus three x plus one को। जब आप x से इन सभी में भाग देते हैं तो आपका शेषफल क्या प्राप्त होता है। ठीक है बच्चों, पिछले वीडियो में हम बता चुके थे कि आपको सबसे पहले यहाँ जो रहता है आप इसके बराबर में ले आइए, तो इस x में आप क्या चीज़ से गुना करेंगे कि आपको x का पावर तीन आ जाएगा। तो पिछले वीडियो में हम बता चुके थे आपको कि यदि आप x को x से गुना करते हैं तो x का पावर चढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x का पावर वन है और यहाँ भी x का पावर वन है, तो इसका पावर और इसका पावर दोनों का पावर क्या हो जाता है, जुड़ जाता है बच्चों। तो यहाँ भी यदि आप x स्क्वायर से गुना करते हैं x के पावर वन से, तो आपका इसका पावर और इसका पावर जुट करके यहाँ पे x का पावर चढ़ जाता है तीन। ठीक है, तो उसी प्रकार से आप यहाँ करेंगे कैसे, तो यदि आप x स्क्वायर से x स्क्वायर से इस x में गुना करते हैं तो आपको मिल जाता है x का पावर तीन। ठीक है, और यहाँ पे प्लस में है, यह प्लस में है तो इसे आप माइनस में लिख दीजिए। आप पिछले वीडियो में जब दो व्यंजक दिया हुआ था तो हम यहाँ पे दो बार लिखे थे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ x है, सिर्फ आप x से भाग दे रहे हैं, इसलिए आप एक ही में लेकर चलेंगे। तो यहाँ पे प्लस और माइनस ये दोनों कट जाएंगे, यहाँ पे बच सॉरी यहाँ पे जीरो हो जाएंगे और उतरेंगे क्या यहाँ पे three x square plus three x plus का वन, ये आपको यहाँ पे उतर जाएंगे। अब आपको कोई ऐसा संख्या लेना है जिसमें गुना करेंगे x को तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जब आप x से x में गुना कर रहे थे तो आपका x का स्क्वायर आ रहा था, तो यहाँ भी x का स्क्वायर लाना है। ठीक है, अब इसी में से किसी x में हम थ्री को बैठा देंगे तो आपको यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, तो जब आप थ्री एक्स से गुना करेंगे x में, जब आप थ्री एक्स से x में गुना करेंगे तो आपको थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, अब देखेंगे कि यहाँ भी यह प्लस में है तो इसका साइन क्या हो जाएगा, माइनस में, और माइनस प्लस कट जाएंगे। कटने के बाद आपको यहाँ पे जीरो बच जाते हैं। अब आपके तो उतर जाएंगे यहाँ पे थ्री एक्स प्लस का वन। ठीक है बच्चों, तो थ्री एक्स प्लस वन आपका उतरता है। तो अब आपको एक ऐसी संख्या पता करना है जिसमें यदि आप एक्स से गुना करेंगे तो आपको थ्री एक्स मिल जाएगा आपको यहाँ पे। ठीक है, तो अब आप देखेंगे कि जब एक्स में किसी नंबर से गुना करते हैं तो वह नंबर के साथ मिल जाता है गुणांक में। यदि आप दो से एक्स में करते हैं तो आपको दो एक्स मिलता है, यदि आप तीन से एक्स में करते हैं तो आपको तीन एक्स मिल जाता है। आपको पता क्या करना है, आपको तीन एक्स लाना है। तो यदि आप तीन से गुना करते हैं एक्स में तो आपको तीन एक्स यहाँ पे मिल जाता है बच्चों। ठीक है, अब तीन एक्स मिलने के बाद देखेंगे कि यहाँ पे प्लस में है तो इसे आप माइनस कर दीजिए और यहाँ से माइनस माइनस को काट दीजिए। काटने के बाद आप देखेंगे कि आपका यहाँ पे सिर्फ एक बच जाता है। अब एक्स और एक का कोई संबंध नहीं बन रहा है बच्चों, तो यही आपका क्या हो जाता है, यही आपका शेषफल हो जाता है और आंसर आपका यही हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो बस आज की वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए अगला प्रश्न देखने के लिए बने रहिए आपका अपना चैनल math_filter से। जय हिंद।